अपर से हम क्या है लेंख यूनिट कर वरजन के बारे में सीखते हैं ठीक है AI तो हम जानते का क्या दोस्त हुता अग्ड квutahा हुता थेखर डेका होगता है डेसी उता है संटी होगता है मेली घ्रत है मेली होगता यहां एक में रैड कलोर से मीड YouTube लिखा है यही मीडर जब Mother इसके साथ यही ग्राम इशांटे कर दड़ म्लेचाँ तब कर दिर्धेकर इनका abbreviation क्या है इसको हम 60 में दिखते हैं क्या है यह जो कहली अब दिखता है अब दिखता है इस को अबड़े की घो शाकर कि दिया यह है फिर्ड आप अब cringe Dto और डि ना है आप dei sini को स्लिख सी को और है c 5 5.6 मी एक अब घोंली को आप करें है जू मिटर है मीटर हम क्या करें जैंगे सब सके साथ अगर यह जोट दें कि ऐसे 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 है यह यह अन्य यह रहरा जाएक लोगी यह पड़ा जाएक बढ़ा जाए गर डेका मिटर भी पड़ाएगा डेश मीटर इपड़ा जाए अब क्षिश्री को पकड़ें इसको ऐसे को इसको पकड़ेंटल करतें इसका शही आपका क्या हो जाएगा vm हो जाएगा cm हो जाएगा अब mt बाद है cm है cm जाएगा cm M आप जब भी परिछ्छा में आपको problem हो तो आप इसको लिख packet अब भी बेता है उसके बाद आप सारी चीजे लगा लो सारी चीजे लगा लो इसका मतलब क्या थोड़ देखिए इह क्या होगी है आइस्फे लारŠेष्ट यूट हो शुक्म सबसे लार्ज़ेष्ट वे सबसे बड़ी शुक्त ये सबसे इसमालेश्ट होगी इसमालेश्ट होगी यह बस ऑनाली ठीक अच्छा आप अगर भ्यां से देखिए एगा आप यहां से थिck 1 am मराबता ही तुल स्था भूल्टोक्र बराबसे होता है तुह तो म्ता अएसे एक अधे हसे अव्ता आउनने सुध क्रिचाना या कि रेदो ना क्वाता, मिटर्ड मराबसे या कि देक्टाहुए वे यस राके पे, 10 cm 10 10 10 10 10 का multiply किया जाएगा जब क्या है largest to smallest जाएगा ठीक यह बात आपको सब्सक्रा रहे हैं ठीक है ऐसे ही क्या किया जाएगा इसको मिटा जा रहे हैं ठीक ही समझाएंगे 10 से divide किया जाएगा अब जब smallest to हम largest unit में जाएगे तो यह की जो एरो आप इधन लगाएं है सब एरो की रख होता जाएगा कि अब बात सब्सक्राइब कर गया है आपको 1 mm पर कर जाएगा 1 बाइट 10 सेंटीमेटर रहनी 0.1 सेंटीमेटर ऐसे 1 सेंटीमेटर पर आपको जाएगा 1 बाइट 10 इस सब कुछ आसी चलता चलएगा आपको समझ में मैं कहता हूँ यह बात भी आपको समझ में मैं कहता हूं यह बात भी आपको आंग पर समझ में आ है तो आयए चीज शुट अरल शाया थे इसकीаем अ-छेज जो पु SUPER okeriend किपर देका जाएगा इसको में पर और भी तक definite सेन्टीलिटर जाएगा है लगा सक लगाओ क्यों हिसे सेन्टी लिट्र हो जाएगा, ऐसे ही पमक्र लिटर के साथ साथ किलो लीटर हो हेक्तोजीटर होजाएगा डीकलीटर होजाएगा डेसी लीटर होजाएगा सें। लीटर में लेंद यूहां यूहित चुछ तो इसको मिटाते हैं साड़ी बताते समझाते से इसको नगा इसका अब्री वेकल सीखे थे कार्व यहां से के यां होंता है लिए तो मीटर होता इसे मीटर को एसे रिप्रियम किया जाता है आपका जो डी से रिप्रियम को से बात में संजाए कि ठीक है अब ध्यान से देखिए, इसे ध्यान से देखिएगा, आज के बाद आप अगर गल्की कर रहे हो, इसका मतलब आपने आज की पढ़ाईं देखिए, ऐसे बना दिया, यह बना दिया, ठीक, अब आपको कोई पूछा कि एक किलो मीटर में, एक किलो मीटर में कितना मीटर होगा, एक किलो मीटर में कितना मीटर होगा, इतना मीटर होगा, ठीक, तो देखिए, किलो मीटर कहा है, यहां पर यहां पर एक ही हो, मीटर कहा हुआ हूँ, यहां पर यहां पर तेना तक गीर रहे हो, कितना देखिए, एक यहां, क्या करना हो, अगर आपका ही स्मा掌 जा रहा हो। जहानि गड़ी उनिट से छोटी उनिट जा तरह सब खुछ एसज़े पूत vòng कraf व 되면 क्वलता हैं कि यहां थितना थिका सब्सक्री वर साइक्ट कि इन तिक सब्सक्रीद गार तो हम wünz ऐसे कोई आप से पूछ दे कि एक डेका मीटर में कितना सेंटी मीटर हो क्या पूछा एक डेका मीटर में कितना सेंटी मीटर हो किना सबस्कुति एक हर अगर कोई आपसे की सबस्क्राइब कीतना सबस्क् catering सब्सक्राइब कर दो कि एक हेक्टोमीटर में कितना सेंटीमीटर हो एक हेक्टोमीटर में कितना सेंटीमीटर हो इसके एक हेक्टूमीटर के दो कि कि एक हेक्टोमीटर का प्यकूर देना सेंटीमीटर होता है तो नो यहां पर लिख दीजिए इतना जीरो उसको देख लिजी यहां पर आप करना हो जाएगा अब कितना जीरो जाएगा लेको चार इंटू टेंट बहुत बहुत कर गए चार नो इंटू मिटर पूला जाएगा अइसे कोई कहें 6 6 इस डेका मीटर में कितना यम्यम होगा तो यहां पर आप 6 लिखोगी एक दो तीन चार उसके आगे चार जीरो उतना क्या हो जाएगा यम्यम हो जाएगा बोलो यह बात समय कि नहीं है यह हमने क्या सिखाया कि largest to smallest unit में कैसे conversion किया जाता है ठीक है अच्छा अगर हमें क्या करना हो जाता हो अगर हमें क्या करना हो इस इस माणेश्टो लाजिस्ट आटल श्याना जмат श्मादेश्टू जाएगा आज के पार आभ तो अगर कोई पूछे मादिश्टीन के कितना मेटर ह कि इतना मीटर होता है कितना मेटर होता ठीक, और यहां पे दस्मुल लगागा, जेखो, जीरो दस्मुल, जीरो बन, है कि नहीं, इसी पर आप लिख सकते हो, एक बट्टे सब मेटर, होता है कि नहीं होता है, पहले होता है, कुछ करना था नहीं, मैंने कहते हैं, एक सेंटिमिटर के एक लिखा, यहां जीरो लिखा, यहां जीरो लिखा, पि इंके बीश में दस्मुल लगाती है, इस जीरो इसके बीश में दस्मुल लगाए, ठीक, ऐसे कोई चाहिए कि पांच सेंटिमीटर में कितना मेटर होता है, पांच सेंटिमीटर में कितना मेटर होता है, पांच सेंटिमीटर में कितना मेटर होता है, पहलो समझ में आरा की नहीं आ रहा है? यह आप देख करुआ हो इस ़िस होनिट है उनिते हम में ही जाधा क्या मिकांद होच पसे ऑगल तद चले करें? इस पाद पुद्ध है? seemscolor कोई आक पूच्छो है कि एक डेशिमीडर में कि एतना कि ने का दिसमींटर है कांँ विए इस लाहीं हमने यहां के एंग गी में कि यहां है कि यहां पर यहां यहां रहें दो-धो यानि इस को बोल सकते हो एक बट्टे 100जगमीटर अगर कोई कहता कि आठ डेकमीटर में कितना होता दे हां 8 हे आठ जाता दे गैल्वादी का है आपका 8जगमीटर में 0.01 देकमीटर ऐसे ही इस बात बता दो आपको एसे कोई पूछेक 1 cm कितना हेक्टर मीट़ है चलो हमुच चलो ऊच एक सेंटी मीटर में इतना हेक्टर मीटर हो cm किया है इहां पर आपा cm यहां में है इक लखा क्या कुछी हां lucky है 1,2,3 and 4 आप थेल यह अभगने इनके देशों में 10 और हाए क्या हो जाएगा 0.0001 क्या एकटो मीटर या इसी को दिखना चाहते हो एक बट्टे लिख सकते हो क्या हो एक लिखे एक दो तिर चार एकटो मीटर या इसी को बग्यानिक प्ततम लिखना चाहते हो हो जाएगा 10 to power minus 4 अगर आपको को पूछ दे कि एक डेसी मीटर में कितना किलो मीटर होता है तो ती जार यहां बट्रत लगाते हैं आपका उत्तर हम कोई कुछे कि 5 इसी में कितना आपका किलो मीटर होता है पांच सेंटीमीटर में कि इतना कीलो मीरता का देखो दे रची में हैं है यहां फांच पांच यहां कि दस्बस कि होगा बहुत जल्दी लिख सकते हो इसके बाद आपका यूनिट में कभी गलती होगी ही नहीं, और इसकी वज़ा से बहुत गलती होती है लड़कों, बहुत गलती होता है, इसका आप लिखना चाहो तो बग्यानिक बंदर की लिख सकते हो, पांच उने, एक, दो, तीन, चार, पांच, टेन टू पावर माइनस पाइव कीलो मीटर, या एक बट्टे पांच बट्टे लिख सकते हो ना, ठीक, ऐसे कोई कह दे, ऐसे कोई कह दे, आपसे कि आपका पचीस यम्यम में कितना डेका मीटर होता है, तो आप देको, एक, दो, तीन, चार, यहां को दस लोगे, ठीक, क्या होगे, अचीस यम्यम में, कितना जागा, जीरो, पाइंट, जीरो, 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 टू, आपका, डेका मीटर होता है, हो लो, यह समझवायाद नहीं रहा, यह सबसे सिंपलिस्ट था, इसके पहले भी एक वीडियो में ने बनाया था, इसी पर बनाया था, वहाँ पर भी यह बातें बताएगे, तो इसी चार्ड बना गी नहीं बताया था, ठीक, तो इसको याद रखना चाहोगा, उसको देख लो, जो अच्छा लगा, आप कर लेजेगा, ठीक, यह बातें आपको समझ वाएंगे, अब हम क्या करेंगे, जो लेंग यूनित कर अगर माल लेजिए, मेरे पीता जी, यह मैं, मालू मैं, ठीक है, एक मार्केट से क्या किया है, तर्बूज रहे, क्या यह, तर्बूज है, और मेरे पास चार लड़कें, क्या वाएंगे, चार लड़कें हैंगे, पहरे बात यह क्या पूरा एक भाग, कंप्लीट है, ठीक, पूरा यह है है gefड है और चारो लड़कों को अब क्या बचेस्ता हुं पुरा सभ्या चार अब हुं त्यक *** कीउट से पाटेंगे मालू एक लड़का घर पर है संपूंस तरहिए खेल अब तो उस लड़के को तरब हमने काट के immediacy तो इसे ब। वाग पूर्शन बोला जाएगा बोलो समझ मारा यह बास समझ मारेगे बोलो ठिक अच्छा अब मानने नी मेरा दो सार अड़का भी आगे है तो अब क्या होगा इसका यह बाग उसको मैंने परमा दिया तो इसको मैंने क्या दिया एक बट्टे आगउट क्या हो कि पस कुछ करने दिया कि इसके मारे पहल अब कितना इसको में टाराल पिगा दोते नीम फjem पारग नचे दिया मल्रल्प कज सब्सक्राइश्वेबै। आप दो बच्चे गा वह भी वही पर मालों तीसरा बच्छा भी घर पर अब उसको मैंने क्या दिया यह भाग देटी तो उसको कितना दिया एक बट्टे चार ही भाग दो दिया एक बट्टे चार भाग ही तो दिया ठीक इसका मुलब कितना भाग बचा है एक बट्टे चार भाग ही तो बचा है आप कितना वाग बचा है तर्भूज का खतम हो चुका है इसी को क्या बोला जाता भाग पाउने बोला जाता इन बट्टे चार भू गाहों की लेंगज में क्या बोलते हैं हम पाउने बोलते हैं इसको लिखा जाता है यह बात आपको समझ में आ रही है इस वाग बचा है तिसरा लगा है बट्टे-4 भाग उसको भी देंगे तोटल अगर भागों को जोड़ो गें देख बट्टे-4 धने बट्टे-4 तो वो पूरा complete one है, यानि एक पूरा तर्बूज था, जो हमने बच्चों में क्या किया, बाड़ दिया, तो हमने यहां से सीखा गया, हमने यहां से वो तीन वर्ड सीखा है, दौह में यूज करते हैं घरसर, ठीक है, एक वर्ड होता बाबू, क्या, कि आधा, कभी कोई आधा कहे अधा यहां हाप कहे, टा हाप का मितलग क्या होता? एक बच्चार बड़ कर रहा है। इसको हाप लोग को पूरे को नहीं देगे, पूरे क्म have a cow, तो इसका बड़ब क्या होगा है। तीन बट्टे चार की बाद कर रहा है, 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 तीन बट्टे चार की बाद कर रहा है वाइफ को दियाう वाइफ को मान नहीं खड़ा दिया और नम गरंड़ ऑष और तो उसको कितना दियाँ हमने उसको कितना दिया वहत टुम गए ऊसको कितना धिया हुआएगा व्हाइफक तुम शीजकное law गव्हाँ ने यहाँ करें अगण के एक कर्मुझ और था हा यह इंसको धीया इसको दिया इसको देना है वाइप किया रिख लिया यह का अधा भात्व आल ध्या किया अर देती। इसको कितने लियाद का, यानि आपको लिए स Lori 1.25, यानि इसको बोलते हैं सवा एक, या जादाि देना दिया है, और दाते हैं सवा एक, ठीक, अच्छा ऐसे एक वर गाम बोलते हैं लोग धाई क्या बहुत मानता हूं तो मैंने आठ तर्बूज मान लो लाया तो दो तर्बूज उसको तो दिया इखाने के लिए एक तर्बूज का आधा भाग और देती है तो यह देती है और धन आपका हाफ हो जाएगे यानि दो धन आपका क्या हुआ हाफ लग दो सही एक बट्टे दो की बात करता है तो धाई क्या आता है दो सही एक बट्टे दो मतलब इसको रिसे के पाद 2.5 तो गाम की भासा में यह वाला वर्ड भी यूज किया जाता है ऐसे जाए गाम में और यह उचें आता है देड़ बोला देशों क्या मुझते है उसको डेड़्य करता है क्या होता है जासे मान जीजीए एक रणके पैसा किया एक बट्बूस द्रण वेरा जो है उससे चाहिए किया करचक्छ आधा करश को आदा करद दिया देजिए धर से एक एक वट, दो नीच सकते हैं या उसनीको सप्सक्राइब वश्यों इसको बोलते हैं वन से एक वटो डो ओं प्सक्राइबे, क्याल रूलते हैं. देर्ड. एब आ, आपि काई वाली लंग 도्onton समझ में आ गए, है. इनड़ी तो इंक कि ठावर्जन को सूछ में 30 cm में पढ़ने से हम्य करते हैं यह सीखते हैं की क्या 강 One देजिए का इस प्रताश्य को प्रदर्शित कि अधर या गया गया है पटे हम कभी भी यगर ममालो प्रत्र प्रत कहीं किया गया है तो फूत को हमेशा है क्या करते हैं डाय 10 जिसमालों यक्स फूत है कि यद्र भी पर कोई बोला यक्स फूत कोई पीट लिएता कोई फूते फूत लिए फूते हो काम करते हैं यो बीब नम्हानस चुरी त्या लोगें, वो ऐसे लिखते हैं. ठीक. अगर कोहीं कहे, X INJ, X INJ одGA को ऐसे लिखेगा नहीं, वो क्या करेगा उसके उपर ऐसे Double, एक्ष के उपर Double ल लेते हैं. рядस बाक्सवान वह इक्सक्व लिखा है, तो उसका मुलब सुनना वह Xfoot है Double dance अगर कोई लिखा हुआ है तो उसका मुलब क्या होगा आपका वो inch को पर देस्यत किया है इन्च को पर देस्यत किया है ये बात आपको समझ मागी ही ये बात आपको समझ मागी बना वे जैसे अगर कोई कहे जैर में कि दो इंच आप सो कें था हमनेों सब्सक्राम कि उसके इसे ही सवगार कि आप दो यह पो इसे रेसे हैं पांच पूट ठीक यह तो बाद सवाज में दो बोलो यह बाद सवाज में दो इसको पांच पूट अब क्या है थोड़ा साम इसकी भासा और सीखते हैं लेंगें पगड़ते तब उसके बाद उसको कनवर्ट करना सीखते हैं तो आप समय में गया कभी कोई एक सुट लिखेग तो यहां पर मलब दो उपरखाई रगाओ तो इसको पूट समझे ना डबल कर दिया हो उसका आपका हमका इंच हो जैऊ ठीक है यह वाद आपको समझ मागे कि अब क्या सिखते हैं इसका अब क्या सिखते हैं ठोड़ा भासा सिखते जैसे पाहने तीन इंच लिखना है आपक बट्टे चार भाग कम है एक बट्टे चार भाग कम मलब यह complete होने के लिए बट्टे चार भाग कम है अगर पूरा एक करना है तो उसको complete होने के लिए यह चार भाग क्या कम है तो उसे पाउने तीन इंच पाउने तीन इंच कैसे लिखा जाएगा पाउने पाउने तीन इंच इंजर मार हवाब तो पंडे 3 इंच को कैसे लिखा जाएगा एच मेलाम क्या पहोते हैं एक बट्टी चार का होते तरह से लिखा इसके गा दू सही तीन बंटे चार उपर ऐसे बनादेगा, या इसको ऐसे लिशता है, 2.75 ऐसे कर देगा, इसका मलत होगा बाउने तीन इंच, देखो, अगर आधा इसमें जूर याता तर तीन हो जाता है तीन इंच, ठीक है? अधा नहीं तो वन बाई पोर, वन बाई पोर अ इसको मतलब क्या होगा, इसका मतलब वे होगा, कि 2 इंच धन, 3 बंटे, 4 इंच, ये दुआ, तगर इसमें हम क्या करते है, 1 by 4 इंचो रदेटीन हो जाता है, इसलिए इसको बोल आता है, पौने 3 इंच, ठीक है? ऐसे कोई कहें, पौने 4 इंच, पौने 4 इंच, पौने 4 इसका मतलब क्या होगा? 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 साढे छे इंच मयलब क्या हो साढे छे इंच को न छे से छे धन हाप इंच जाधा जो जो जाएगा 6 से एक बेंट दो इंच याइसी बोल दो तो 6.5 ऐसे बनाए है बोरू यह पास्तों मैं नहीं नहीं है रिकले बतारों चिक ऐसे करें तो सवा नौ इंच कोई कहें सवा नौ इसका मतलब क्या है कि हम नहीं क्या मतला सवा का मतलब जो आपका संख्या उससे वन बाइप पोर्थ अधिक यानि सवा इन के मलब क्या हुआ नौ यह कंप्लीट है अप्रला सवा को मतलब आपको एक बट्टे चार इसका मने इसको जोड़ा जाए रहा ते बनेगा नौ सधी एक बट्टे चार इं समझ में कि यह बात पी समुझ में की नहीं करां है ऐसे कोई कि पौने आठ इंच पौने आठ इंच पौने वारे वाली पाना समुझ किया थे ओं आठ मिन इसका मलब क्या हुआ हुआ है कि साफ सरी इस तीन बतब चार प्ांच फिट ग्यारें इनिच ऑफ कि पांच फट उसे को बोलते लोगाने है पांच फिट ग्यारें इनिच आ पांच फिट भूल को पूले फिट सिट ग्यारा इंँच इसको लिखना बारग ऐसे लिखेगा इसको लिखना बारगो इसे लिखेगा यारा इंच होतर क्या एसे बारगा जाना 1च ऐसे दिखा देगा इसका मजूब फुट append 11 इंच ऐसे नव फिट सवा चार इंच, क्या बहुत। नव फिट सवा चार इंच, क्या। सवा चार इंच, दान सुना, नव फिट। नव फिट को में आपे नव कि अपर यसे कर दें निए। सवा चार इंच, यानि चार ढ़न गज़ता, नव फिट। तो 9 फिट ऐसे लिखे कोई लिखे 4 दसुलों 2.5 ऐसे डबल करते हैं तो इसको क्या पढ़ेंगे 9 फिट और 4 दसुलों दूर 5 को सवा 4 इंच क्या सवा 4 इंच ठिक ऐसे लिख अगर कोई कहाते हैं दो फिट पाँने 5 अगरो हैं इन पाँने इसका हम लगा हुए दो खिट का दो इक यह लिखे एक डैस लगाईंगे तिसका हम लगा हुए दो फिट पिर एक उने इसे डेस लगाके पौने पांच इंच पौने पांच इंच चार सही तीन में चार ऐसे डबटे ओके या इसी पुली कि तो पर आज़ सिंगल आपका मलब के इनुटेट का माँगल फिर ऐसे करके छार जार जूर शार पाँच देबल आपके नटेट का मरत ठीक ये बास वाम गारें है इना इसे कोई कर धाइफ देढ इंच धाइफ देढ इंच ये विटा रहें है धाइफ देढ आइफ देढ इंच एंग्रिश धाय फिट देर्ड इंच इसके माला क्या हो धाय फिट पहले कर दो यह हो गया धाय फिट फिर इसके बीशने आईतर पुड़ात लगा फिट देर्ड इंच देर्ड कमला एक साही वट्टे दो ऐसे हो जाएगा इसी कोई क्रेक्वेशन और नहीं सकता है आपको देने वाला 2.5 1.5 1.5 ऐसे ओके यह बाता समझ मारेंगी ठीट ऐसे तीन फिट साढ़े चार इंच कोई गहें तीन फिट साढ़े चार इंच तीन फिट साढ़े साढ़े 4 इंच तीन फिट करों? तीन लिखे एक आपका इसनाट कामा सरी लिखाते है सिंगल पर साढ़े 4 जाज उबटे 2 इंच को जी यह इसी को लिखक्ता आतीन लिखे यह इसे करके चार गज़ी लोग पांच ऐसे आपको क्या मोंते है? से आसे होता है तरीका उता है भॉलने के भासा उते गांकि गों जो समझ में नहीं हरती रिखने सिह चुंधा ं अब क्या क्या करेंका क्या एक नंते हैं कि इन्शанич व हीखता है और स कंतिमिटर दो नो सुति के बारे में कि निए जिकется तो देखो दोस्त हम जानते क्या हम एक बात यह जानते हैं पहला बात क्या जानना ना कि अब आपको यह जानना क्या कि एक इंच जो होता है ना एक इंच बराबर होता है तू पाइफ़ ओसेंटी मेर्ट क्या है तू पाइफ़ ओसेंटी मेर्ट काभी कोई आप लोग फूल देते हैं ठीक अच्छा यहासा इस सेंटी मेटर एगा इसका यम्म पणना होगे तो यह हो जाएगा क्या है ट्वंटिफव ऐफ़ और वाइप ओ पूल होगा कि नहीं होगा फोलो लोग अच्छा ऐसे ही अगर कोई कहां दे कि एक इंच बरबर क्या वो हूँ आठ सूथ होगा क्या होगा आठ सूथ और बोला जाएगा सोथ तभी दिकाये उसना इस इतना सेंटीमेलτεर है इसका मनुला अठिके विर नहीं पिलबर दो टेपर सेंटीमेटर एड़ लिए यून बहुत इंपार्टे चीज़ बता रहे हैं जहां सुझी ठीक अब आई हम क्या बोलते हैं कि चीज हम सीखते हैं क्या पहले सीखते हैं फिर हम इंटिटेव देखाएं कि एक इंच भोगा किया जैसे में आप नहीं गुए मतलब लेते हैं यहां पर आउ देखा जैते हैं पर यह भी आखिसे में हिंद डिपके लाया क्या करो आपको समझाना था तो आप भ्यांसे लेखें आप देखो मैं लेता हूं यहां पर पचीस और चब्वीस का लेता हूं इसको बताने के लिए और शिखेजे कि आपका अधी इसी में आप बात करोगे आप बात करोगे इसको बात करोगे तो आपका यहां से सूत में बदलना है, एक फित में कितना सूत होता कोई पूछ रहे आपसा तो बारायं इंच, बारायं बोड़े, क्या जाए ऐस वह लूड़े एक बनाः जो चानगे सूत हो जाएगा यान एक फित में आपका 96 सूत होता है सेंतिमेटर में करनेогдагов सेंटीमेटर हो गारांग हो गुछ सेंना अगर्यकमूस जायरी जरुब केरा नांप सेंटीमेकश में टूरू सेंटीमेटर हो गार्फ। आपसे कोई पूछी ते हैं कि 1 फिट में कितना एमेम होता है तो 12 एका गुड़ा कर लेजिए कितना है कि 25 तरसलों 4 एका गुड़ा कर लेजिए ठीक ते इस समर्ण ये चीज मेरे बहुत इंपार्टन है ये जी बहुत इंपार्टन है कि एक इंच बरागर 80 या 2.54 सिंटीवीटर या 25.4 एमेम और ये भी इंपार्टन है कि एक फूट में आपको क्या होता है 12 इंच होता है एक फूट में क्या होता है 12 इंच होता है ठीक एक चीज और आती है थोड़ा इसको भी जान देजिए सब्सक्राद करना हराम से कर शक्राट कर सकते हूं बहुत आए बात समझ्माइब आए ये बात समझ्माइब आए ये पात आ है तो यह बात आपको समझ में आ गई अच्छा एक चीज़ और समझना है क्या कि सब्सक्राइब कि आपने बताया कि आपने बताया तो यह बात समन्हा नहीं आपने यह बात समन्हा नहीं है ठीक अबी बात आपको समझ में आ गया है इस तरह से यह चीज अगर यान है, यह क्या होते हैं, तीन फिट में एक याड होता है, तो हम यूनिट को convert करने में हमको आसानी हो, ठीक, अच्छा, अब हमें बहुत इपाट हैं चीज, और चीपने जा रहे हैं कि हम उसको देखते हैं, अगर मालेज हम कोई इंच लेते हैं, कि ऐसे बीच में एक इसलो बोला जाएगा इसे युद छाज के पीच मिल जायगा, तो भी उसको क्या करेंगे, एक इंच भी तो बोलेंगे, इंच वारा मेज अबार कर दे मां था आब लैंगे ठीक हैं, अब क्या आब है, अब क्या भाभी होरा हो, इसको चार भाग में अगर इसको लिखा जाएगा थैकर इसको क्या लिखूए अगर आप इसको लिखा जाएगा इसको क्या लिखागी है अगर दो टी चार कोस है ज्सें क्या है चारream мет यहां आप यहां सा की यह निखोगे है इसको गोलो कि एक बंटे चार यह क्या हो जाएगा दो कि इसको कि इसको कि इसको कि फाप कि इसको इसको कि अब कि कि मैं कि अ आप के ठाव कि इसके यह मों WordPress एक Yay Ha Rabho, हर चीज वो समस्टेतर चलना डर लोता जाए सब्सक्राइगा। इन नहीं जोगे हैं एन इक बन्क्न आथा कि इसको क्या बोलोगी दो डत्ते-अथा कि इसको जो टental हैं इसको आथ बन्ते-अथा कि विलाखक。 सब्सक्राइजिए करने जो आइं है कुर्ण है और क्षा क्षेव volts सोट यह इकई बाबर प्रल्ड उसनके एक सूथ है तो यह एक सूथ अगर निकालते हो क्या हो जाएगा एक बट्टे आठ इंच के बरावर हो और एक इंच में आप जानते हो कितना होता हो 25.4 mm होता अभी मैंने बताया था पर इसे भाग करोगे तो कितना आएगा यहां मैंने जिकाला है 3.175 mm हो यह आगे क्या इग सूथ अगर बहुत कुछते हैं लोग क्यों परिच्छा कमपडिशन होता है और गाहां का तो आजमी हमेशा पूछता परसान करता है यह उसको पता इसको पता ही नहीं हो तो आप उने क्या से मने बाटा हमने क्या यह यहां से लिके यहां ते कि इसकु पहलो है मैं चार खाग में बाटा ता तरह आधा यह था यह टार तम आहजें दो इसको आर्ट अफ ज़ूरुश्ब वाल जा कर दो आघंटों ने स्थे सबिचर ठीने क्या स्वालर प्रेका क्योट ने अदर रच अच्छ तो शार्ग में आचार अट अच्छा ऐ घुत क्होग करें हैका एक सूता है तो एक सूति unserer स्ते एए सूती एक सूती आसे आफ शूते तो आट सूफित से बराबर होगा एक इंच के तो एक सूथ बराबर एक पटे आट इंच के और आम जानते हैं कि एक इंच में क्या होता आप 25.4 mm होता है भाग पर दिया 3.175 आपका यह में माँ जा लेगा ठीक यह बाता को समझागी अच्छा अब क्या करें हैं अगर एक सूथ को भी हम बाट दें धान देगा एक सूथ को भी हम बाटने जाए धान देना तो कुछ जो आपके शेक होते हैं तो यह देख रहे हैं यहां पर 25 लिखा यहां पर 26 लिखा यह पर 25 इंच है तो 25 इंच का मतलब क्या होगा 25 इंच क्या मतलब होगा देखो पर डी कहा llega को यह 25 इंच इंच क्या मतलब को आद आभ यारा कि 12 इंच में कर एक फुल्ट होता है Ahh मैं क्वार्ट होता है चललु ऐसे अब भासा सिखा लिका दिए ना सब्हस्तर कर दिखन인이 गार्ड़ यह शुरिक है यानि दो फूंट, एक इंच, आप जहां से देखो यहां के, यह देखो, टू लिखा है, पी डैस लिखा हो बन, इसका मतलब क्या होगा, देखो यह जा है रेड कलर गाया, पचीस के अब अगले, हम ना लिख लेबा, दो देखो लो जा, दो और एक लिखा, इसको जब भी इसको नहीं लिखा लगाता है यह दावी लिखा लेकinya रेजाते हैं, आप जानते हो इसका मल्लब यहां के दव बन, इसका मल्लब दो इंच और इसका मल्लब 2 इंच, इसमें नहीं लगाता है, उप नहीं यह बात तुमको समझ मारे मिया है कि यह देख लो याद यहां कि और इसके भागों को देखो कि इसमें तो ऐसे मैंने गीना था तो 16 दिया हुगा दूसे मैं देख बताना चाहता हुगा इसको भी सुनू कि उसमें क्या करता आठ के दिया थे सही स्केल जब लोगे ना इसकेल म कि जो आड भाग बना हुआ तो प्रते भाग एक शू शू शूश कहा के लेताइए अब सबस्केल इसको बेढ़ना था इसको komणड़ बढ़ना इसको मुई मिर्द यां जाबाव कि इसको मांटा इसको मुई मुई को ऐसे ऐसे एसे ऐसे ऐसे अब कितना भागोंगे देखो 16 भागोंगे देखो यह आदा सूत बोला जाएगा और यह यह आदा सूत आदा सूत पूरा सूत एक में आपके दो पोर्शन और 16 भागने मिझे जाएगे इसको हम क्या कहेंगे इसको एक सूत का जाएगे एक वरट इसे एक वर्टे सोला जोडें से इसे तीन भटे सोला चार वरटे सूला जいき तैनके देखो यह आदा सूत कर दिया ह sé Toutड़े आज सीम सिंव है में हम हाब क dpi कोई बोले हाफ सूथ क्या हो है तो सबोने एक बट्टे सोन होगे किॉपि आफ सिवक्त में आपका क्या होताई ति या पी इन करें की तो यह शुन में पहले ... बता направ". कशलों आध एक चाह और समझाते हैं तुमको heut इना किसे उताइक पैसे डूएद्स को ड़कत है वहाला या कैसे फूट को दर्साइडा जाता है तो एक में आधर मयराँ आपके होता है आप आपका अच्छा कभी इंग्रिप्में इसको एक स मिलेगता हूं करद estamos छले यह पास समझ रही होगी हुगे है हमने हाथ को इसमें देखना हो इसमें देखना हुआ इसमें देखना हो हमारा 27 ने तीस इंच 30 इंच को क्या लिए होता हो तो और 6 दो श्यक मनलब क्या हुआ दो फूर्ट 6 लिखा ना दो फूर्ट 6 अरे 24 इंच वह हो गया 24 इंच अप्रच श्यक अईसे देखो यहां पे लिखा हुआ तो फूर्ट 6 अब करें तीन तीन मतलब तीन प्रच और तीन इंच इसे देखो यहां 45 लिखा थीन और नाइन मतलब तीन फूर्ट 9 इंच जोड़ो तो बारत यह चाथिस प्रच लोग कितना जाएगा 25 इंच वाली वाल साय सोय सबन में आ गए होगी है अब थोड़ा संब दिसकर तुमसे और करतें इसका सेंटीमीटर और व्यम्यंगी बादें में और न यो पर यह जोंग के बार है अभी तक तो आपको वैसे ही सिखाया है जब त्होंना कि यह नीजी क्मौर यहां स्कुझे सट् यह स्तर से स्ट्रास से when あ संटर्स आससर स्टर और मैं हैं का यह एक सेंटिमीट्र मी का जआता चोटा चोटा देख़ा अब करें 10 एम होता है तो वही आप करते हैं क्या एक सेंटीमीटर व्लावर होता है क्या आपका दस यह मतलब अगर मान दो हमको दर्शाना हो सबस्कार करें दो हमने लें लेखे हैं जैसे 6 से 7 से जैब आप इसमें क्या अगेता स्कूर्स टमें 1 2 3 4 5 6 7 8 9 एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नव दस अब यह दस क्या एक पोर्शन अमाला इम्यम को बता रहा है क्या इम्यम को बता रहा है तो पूरा टूटल कितना आए यहां से आपका एक सेंटी मीटर यह है एक सेंटी मीटर आइक सेंटी मीटर में दस सेंटी में हमता है तो एक अमाल आपको अध्यान एक आप प्यास कि श के पतानु है एक प्रफ दस में आएक सेंटीrole मृता अब आ चेल शाफ भृत ड़के या आपका एक हजार एम्मोंता है और वहीं कितना होता होगा एक मीटर मन में क्युक्ष्ण आता होगा किसल कितना होता होगा आप लिखाते हैं इसको इतने का पोड़ा हो देख सकते हैं है आप जबाता है एक ठीक दार उससे लाए तेका समझा देखे देखो आप ध्यांस देखो यह लिखाओ नब्बे नब्बे लेखा है नभ्बे सेंटीमीटर क्या नभ्बे सेंटीमीटर जा कितना होगा नौस और कितना होगा नौसो इसलिपा है यह सब कर लिखा यह थे मद्दध कर देखो एक दो तीन चार पांच छे शाट आट नौँड़ दस आरा ते आपका असी अच और फिर पी लेक्स पर यह चौनट फिर आपका 90 हो गया लेकिन जब 100 पे आता है देखो 100 पे देखो यह आपका 100 निखा है तो यहां से यानि इतना बड़ा यह दो देख रहे हो यहां से यहां से देखे वहां तर का आपका क्या है एक मीटर बोला जाएगा थिक मन में आता है आपका इसारा इक मीटर के इतना होता है इतना बड़ा होता है यानि यह एक मीटर के ज्यादा है यह आपका 120 सेंटीमीटर यह मैं लग आपको जाएगा 130 सेंटीमीटर कि इतने का है 130 सेंटीमीटर का है यानि एक मीटर कि अहां कि एक मीटर और आपका 10 और 20 … एक मीटर और दîne, 3 सेंटी मिटर और कि कि इतना ? कि तेंटी मिटर का हूसे जहां के? कहा करता? क्रवान यहां करता है? क्या करता है? क्रूस मनद समाgoing का समझ को फास था ऐख दे हां, अच्छा कोई पूछे एक मीटर में कितना मलब क्या बोलते इंच होता होगा एक मीटर में कितना इंच होता होगा देखो आप देखों यह 49 नेका है 3 3 तीन नेका है 3 फिट 3 इंच यानि 49 और यह लगभग आपको आ रहा है कितना पांच एक दो तीन चार पांच यानि समझो 49 दस्वलों पांच आपका इंच आएगा 49 दस्वलों पांच इंच ठीक जिस चीज आपको समझ में गई होगी सूथ उतका है यह चीज यह थी वागू हमने समझाना था हमने सुझा समझा थे लगभगों को आता रहा होगा ठीक है आएसे हम एक वीडियो और यूनिट की बनाएंगे जिसमें क्या बोलते कनवर्जन से खाएंगे ठीक है ताज के लिए इतना ही यूनिट का मों बहुत बढ़ा मात होता है बीना यूनिट के आपका ना तो घरते में बुझा रहा है ना तो इंजेरियों में बुझा रहा है बहुत परसान होता है ठीक ताज के लिए इतना ही और बहुत बहुत दनवाद आपको आपनों का दिन बहुत बहुत सुभू हम भी सुभ एक्सरसाइज करके क्या बहुत है सोचे आज हम यूनिट का मों बता दे क्यों सोचे ठीक है